पिशब पंत के ICC विश्व कब 2019 टीम में शामिल नहीं किये जाने को लेकर काफी बहस हुई थी। आखिरोंने चोटल शिखर धवन के स्थान पर टीम में जगा मिली और पिछले दो मैचों में वे नमबर चार पर खेल रहे हैं। बल्ले से प्रदिवा शाली ये खिलाडी मैदान पर फिल्डिंग में कमजोड दिख रहा है। यही कारण है कि कप्तान विराथ कोली और महेंदर सिंग धोनी को पंत को मैदान पर कहीं ऐसी जगा छपाना पड़ रहा है जहां गेंद कम आ सके। टीम के फिल्डिंग कोच आर श्रिधर ने भी इंग्लैंड के खिलाप खेले गए मैच में पंत द्वारा बचाए गए 5 रोनों का विशेश दिक्र किया था। जिससे पता चला कि पंत से फिल्डिंग को लेकर क्या उमीद की जा रही है। पंत मुख्या रूप से विकेट कीपर हैं लेकिन धोनी के रहते उन्हें फिल्डिंग करनी पड़ रही है। बांगलादेश के खिलाप खेले गए मैच में श्रिधर ने कहा उन्हें पंत के साथ काफी महनत करने की जरूरत है। सबसे पहले तो उन्हें अपनी थ्रो करने की तकनीक को सुधार ना होगा। साथ ही है मानसिकता लानी होगी कि वे मैदान पर फिल्डिंग कर रहे हैं। हमारी कोशिश उसे बहतर तरीके से इस्तमाल करने की है। पिछले मैच में उन्होंने पांच रून बचाये थे जो हमारे लिए बोनस था। रिशा पंत को मैच में बार बार सीमा रेखा से वापस सर्किल में लाया जा रहा था। वे बाउंडरी पर अच्छे फिल्डिंग नहीं कर पा रहे थे। वे सीमा पर कैच भी नहीं पकड़ सके जो कप्तान को भी अकरा। उन्हें मैदान पर चौकरना रहने के लिए थोड़ी और महनत करनी पड़ेगी। इस वीडियो में बस इतना ही मैं नहीं हसूत पंजाब केसरी दिल्ली से। अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज क्रुकेट केसरी को लाइक कीजी। और अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल क्रुकेट केसरी को सब्सक्राइब करना ना भूलें। झाल झाल